हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Ramakant Patel. आज हम बात करेंगे बच्चों पुष्प उत्पादन के बारे में। तो बच्चों ठीक है, पुष्प उत्पादन ठीक है सर्वाधिक कहाँ किया जाता है बच्चों? तो कर्नाटक में किया जाता है। भारत में सर्वाधिक पुष्प उत्पादन कहाँ किया जाता है? कर्नाटक में किया जाता है। ये क्वेश्चन ठीक है कई बार पूछा जा चुका है। तो बच्चों हम आज बात करेंगे रोज़, ठीक है, साथ ही साथ किसके बारे में, कैली के बारे में और गुलदाउदी के बारे में। तो ये तीन पुष्पों के बारे में हम स्पेशली बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं ठीक है गुलाब के बारे में। तो इसका बॉटनिकल नेम क्या होता है बच्चों? रोजा इंडिका। रोज से क्या हो जाएगा? रोज मतलब गुलाब, और रोजा से क्या हो जाएगा? रोजा इंडिका। बच्चों इसकी फैमिली देखते हैं क्या होती है, रोजेसी। रोजा ठीक है, इसका क्या हो गया हमारा रोज, रोजा और रोजेसी, मतलब एक ही तरीके के नाम है, आपको याद हो जाएंगे कि फैमिली क्या है, रोजेसी है। बच्चों कहाँ पाए जाते हैं, उत्पत्ति स्थान कहाँ पर है, कहाँ सबसे पहले देखे गए थे ये लोग? हिमालयन क्षेत्र की उत्पत्ति मानी जाती है। कहाँ की? हिमालयन क्षेत्र की। क्लियर हो गया बच्चों। अब हम किस्में देख लेते हैं। हाइब्रिड की जो किस्में है वो कौन कौन सी है? गोल्डन, ठीक है, fragrant, superstar, A one, Raja Ram Mohan Roy, happiness और पूसा सोनिया। ये क्या है इनकी किस्में। एक बार रिपीट करते हैं। गोल्डन, गोल्डन कलर के रहते हैं, फ्रेगरेंस अच्छी देते हैं, ठीक है, superstar, A one, Raja Ram Mohan Roy, happiness और ठीक है पूसा सोनिया। तो इस तरीके से इनकी किस्में हैं, आपको एक दो बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। इसको मिट्टी कौन सी चाहिए होती है? तो गुलाब को मिट्टी चाहिए होती है दोमट मिट्टी, जिसका पीएच स्केल क्या हो, छः या ठीक है छः से सात के बीच में हो। मतलब कैसी होगी ये? अम्लीय मिट्टी में होती है, अम्लीय और उदासीन मिट्टी में होती। टेम्परेचर 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच का क्या होना चाहिए, टेम्परेचर होना चाहिए बच्चों, ठीक है। तो यदि हम इसको लगाने की बात करें तो लगाते कैसे हैं? बीज विधि से लगा सकते हैं आप लोग, लेयरिंग विधि से लगा सकते हैं, कलमी कलम विधि से इसको आप लगा सकते हैं। तो क्लियर हो गया बच्चों, इस तरीके से ये हमारा टॉपिक था। क्लियर हो गया। यदि हम बात करें किसके बारे में, गुलाब की पांच शाखाओं को तोड़ना, गुलाब की जो शाखाएं हैं उसको तोड़ना क्या कहलाता है? डिसबडिंग कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? डिसबडिंग कहलाता है। यहां से पेपर में क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है कि गुलाब के पौधों की शीर्ष दो तीन कलियों को काट देते हैं तो इससे क्या होता है, गुलाब क्या हो जाते हैं, ज्यादा खिलते हैं, तो उसको कहते हैं हम लोग क्या, पिंचिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? पिंचिंग कहते हैं बच्चों। शाखाओं को तोड़ना क्या कहलाता है? डिसबडिंग। शाखाओं को क्या करते हैं, ऊपर की कलियों को, दो चार कलियों को तोड़ना ही क्या कहलाता है, जिससे क्या हो जाए, फूल ज्यादा से ज्यादा ठीक है गुलाब दे, तो उसको कहते हैं पिचिंग। यहां से दोनों से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। प्रमुख कीट देख लेते हैं कि कौन कौन से कीट गुलाब में होते हैं। दीमक लगता है गुलाब में, एक हरी मक्खी रोग लगता है गुलाब में, ठीक है, पत्ती खाने वाला एक कैटरपिलर रोग लगता है जो क्या करता है, पत्ती को क्या करता है, काटता है। रोग देख लेते हैं, ब्लैक स्पॉट रोग लगता है, ठीक है, फिर रस्ट लगता है, आपने देखा ही होगा, और सूखा रोग भी लगता है कि क्या होने लगता है, सूखने लगता है। तो ये तीन प्रमुख रोग हैं, कौन कौन से, ब्लैक स्पॉट, रस्ट और सूखा रोग। अब हम बात करेंगे बच्चों किसके बारे में, कैली के बारे में। तो कैली का बॉटनिकल नेम क्या होता है, कैली, ठीक है, कैना इंडिका। कैली से क्या हो जाएगा, कैना इंडिका हो जाएगा। क्लियर हो गया, क्योंकि इसका इंग्लिश नाम ही क्या है, कैना है। अब हम देख ले फैमिली, फैमिली क्या है हमारी, कैनेंसी। इंग्लिश नेम की ही क्या है, कैना इंडिका, और इंग्लिश नेम से क्या है, ठीक है, फेनेंसी। वैसे क्या क्या था, रोज इंग्लिश में, रोज से रोजा, रोज से रोजेंसी, तो इंग्लिश नाम याद रखेंगे। उत्पत्ति स्थान कहाँ माना जाता है बच्चों, भारत माना जाता है। उत्पत्ति स्थान कहाँ माना जाता है, भारत माना जाता है।
पहला संकर, ठीक है, जो खोजा गया था, पहला बार जो संकर, ठीक है, हाइब्रिड खोजा गया था वो 1948 में खोजा गया था बच्चों। और पहली बार इसके ऊपर एक अनुसंधान हुआ था 1890 में लखनऊ में, ठीक है, 1890 में कहाँ हुआ था, लखनऊ में एक क्या हुआ था, अधिवेशन हुआ था इसके ऊपर, किसके ऊपर, ठीक है, कैली के ऊपर। क्लियर हो गया बच्चों। अब हम बात करते हैं स्पीसीज ऑफ कैनी। तो क्या होती, कौन कौन सी चीजें आती है इसमें, कैना, ठीक है, लेटिफोलिया, फिर है कैना इरिडिफोरा, फिर है कैना, ठीक है, एडियूलिस, कैना लिलीफोरा, कैना फ्लेडिशा, ठीक है, इस तरीके से इनके क्या है, नाम है। तो बच्चों जो पहला कैला लेटिफोलिया है ये क्या होता है, बैंगनी कलर की पत्तियों के रूप में होता है। फिर जो कैरा इरिडिफोरा होता है वो किस तरीके से होता है, चमकीले रूप से होता है। फिर सी नंबर का हमारा क्या आता है, कैना, ठीक है, एडियूलिस आता है, ये क्या होता है, लगभग तीन मीटर तक क्या होता है, ठीक है, लंबा होता है। फिर आता है हमारा कैना लिलीफोरा, ये क्या होता है बच्चों, ये लगभग 150 सेंटीमीटर से 300, ठीक है, 25 सेंटीमीटर के आसपास में क्या होता है, ठीक है, इसकी क्या होती है, लंबाई होती है। फिर एक कैना क्या है, फ्लेडिशा है बच्चों। क्लियर हो गया। तो इस तरीके से ये इनके क्या हो गए, हमारे स्पीसीज हो गए। अब कैली की जातियां देख लेते हैं, कौन कौन सी जातियां होती इसमें। तो होती स्टैचू ऑफ लिबर्टी, ठीक है, आपने नाम सुना है इसका, प्रेसिडेंट, ठीक है, रेड, ठीक है, plum, eureka, queen, radio, masterpiece, buttercup, queen Mary, सेगिया, महाराजा ग्वालियर और आईओएस। तो बच्चों जो स्टैचू ऑफ लिबर्टी, प्रेसिडेंट, ठीक है, रेड ब्लम, ठीक है, ये जो होती है, ठीक है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी, प्रेसिडेंट और रेड ब्लम जो होती है वो कैसी प्रजाति मानी जाती है, इसमें लाल प्रजाति कहलाती है। यूरेका, क्वीन और रेडियो क्या कहलाती है आपकी, सफेद प्रजाति कहलाती है। मास्टरपीस, बटर कप ये क्या कहलाती है आपकी बच्चों, पीली प्रजाति कहलाती है। उसके बाद में क्वीन मैरी, सेगिया ये कहलाती है आपकी गुलाबी प्रजाति कहलाती है। महाराजा ग्वालियर, ठीक है, और S O S star of India क्या कहलाती है बच्चों, दो, ठीक है, रंगी प्रजाति कहलाती है, ग्वालियर, महाराजा ग्वालियर और, ठीक है, स्टार ऑफ इंडिया क्या कहलाती है आपकी, दो रंगी क्या प्रजाति, मतलब दो रंग एक साथ होते। फिर उसके बाद में हम देख लेते हैं इसके बाद में संकर प्रजाति। तो संकर प्रजाति कौन सी होती है, नॉर्मल, पिग्मी और, ठीक है, ड्रेडनॉट। नॉर्मल, पिग्मी और ड्रेडनॉट क्या है, संकर प्रजाति है। क्लियर हो गया बच्चों। अब हम बात करेंगे गुलदाउदी के बारे में। तो गुलदाउदी का जो बॉटनिकल नेम होता है वो क्या होता है, ठीक है, क्राइसेंथम, ठीक है, और मोरिफोलियम, क्राइसेंथम और मोरिफोलियम। इसकी फैमिली देख लेते हैं, कंपोजिटी कुल का होता है ये बच्चों, ठीक है। उत्पत्ति स्थान क्या माना जाता है इसका, जापान माना जाता है। क्लियर हो गया। इसे पूर्व की शान के नाम से जाना जाता है। कई बार पेपर में पूछा गया है कि पूर्व की शान, ठीक है, किस पुष्प को कहते हैं, तो किसको कहते हैं हम लोग, गुलदाउदी को कहते हैं, ठीक है। ये कैसा शब्द है, गुलदाउदी फारसी शब्द है। इसको टेम्परेचर कितना चाहिए होता है, आठ से सोलह डिग्री सेल्सियस के बीच में ये होता है। गमलों में लगाने वाला पौधा होता है, ठीक है, और ठीक है, उष्ण का गुण दर्शाता है। मिट्टी कैसी होती है इसकी? दोमट और बलुई मिट्टी में ये होता है, मतलब दोमट बलुई मिट्टी कॉमन भी हो सकती है और मिक्सचर भी हो सकती। किसमें देख लेते हैं, चंद्रमा, ठीक है, स्नावाल, सोनार, बंगला, क्रेस्टा, सिटी ब्यूटी, सनफ्लाइट, मनभावन, शरदमाला, अप्सरा, किंगफिशर, बिंदिया, अनोखा, आकाश और येलो स्टार। ये क्या है इसकी प्रमुख किस्में हैं, जिसमें से आकाश और येलो स्टार जो है इसकी संकर किस्में है बच्चों। कौन कौन सी किस्में एक बार रिपीट करो, चंद्रमा, स्नावाल, सोनार, बंगला, क्रेस्टा, सिटी ब्यूटी, सनफ्लाइट, मनभावन, शरदमाला, अप्सरा, किंगफिशर, बिंदिया, अनोखा, आकाश और येलो स्टार। आकाश और येलो स्टार कैसी है आपकी संकर किस्में। कीट देख लेते हैं, इसमें कौन सा कीट लगता है, एफिड कीट लगता है, थ्रिप्स लगता है और स्पाइडर, रेड स्पाइडर। कौन सा स्पाइडर? रेड स्पाइडर लगता है। क्लियर हो गया बच्चों। बीमारी यदि बात करेंगे तो बीमारी में रस्ट लगता है, मोजेक लगता है और ब्लैक स्पॉट लगता है। तो ये कॉमन से जो रोग हैं ये लगते हैं। तो बच्चों ये था हमारा टॉपिक आज का पुष्प उत्पादन के बारे में, ठीक है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।